सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं RELIANCE इंडस्ट्री शेयर के बारे में। अब स्टॉक में आगे के लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे अभी स्टॉक का जो करंट प्राइस चल रहा है वो है थ्री थाउजेंड रुपीज़ का, और यहाँ पे अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा तो आपको समझ आएगा ये एक रेजिस्टेंस लाइन थी। काफ़ी टाइम पहले आप देखोगे तो इसी एरिया के अराउंड इसको रेजिस्टेंस मिलता था। थोड़े डेज बाद का भी देखे तो इसी एरिया के अराउंड इसको रेजिस्ट करता था ये। तो ये twenty nine hundred and ninety six का जो प्राइस था ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। आप देखोगे जितनी बार भी ये यहाँ आया है इसने रिजेक्शन ही लिया है। फिर इसने फाइनली जब यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा सा अप मूव दिखाया, बट फिर नीचे आके रीटेस्ट जब करने लगा तो फिर ये फेल हो गया। और अभी ये दोबारा यहाँ पे ऊपर आया है इस प्राइस के ऊपर, और यहाँ पे हमें थोड़ा सा रिजेक्शन देखने को मिला है। तो मैंने आपको प्राइस की साइकोलॉजी तो बता दी है, इसमें यहाँ पे मैं आपको सिनेरियो बता देता हूँ क्या हो क्या हो सकता है, क्या देखने को मिल सकता है हमें आगे आने वाले कुछ डेज में। अगर आने वाले कुछ डेज में थ्री थाउजेंड के ऊपर ही यहाँ पे ये स्टॉक रहता है और इसके अंदर ग्रीन कैंडल्स बनती हुई दिखती है तो फिर यहाँ पे हमारे लिए बाइंग का सेटअप एक्टिव हो जाएगा। और यहाँ पे फिर इसके लिए टारगेट जो निकल के आएंगे, सबसे पहला टारगेट तो होगा हमारा थ्री थाउजेंड एट्टी रुपीज़ का, और अगर ये ब्रेक होता है तो उसके बाद हमें सीधा यहाँ पे three thousand one hundred and sixty nine का लेवल देखने को मिलेगा। तो ये दो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं अभी आने वाले कुछ डेज में, थ्री थाउजेंड एट्टी टू और three thousand one hundred and sixty nine का। ये दो लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ब्रेक होंगे ऊपर की तरफ तो यहाँ पे और ज़बरदस्त अप मूव आएगा। और डाउन साइड के लिए अगर आप देख रहे हो कि अगर स्टॉक, स्टॉक में गिरावट कितनी हो सकती है, तो यहाँ पे देखो twenty nine hundred and ninety six का जो प्राइस है ये नीचे की तरफ जब तक ब्रेक नहीं होता ना और उसके बाद उसको रीटेस्ट नहीं कर लेता तो यहाँ पे हमें फिर तब तक एक फॉल देखने को नहीं मिलेगा। और अगर इनकेस ये सेटअप बनता है तो हमारे लिए जो नियरेस्ट टारगेट निकल के आएगा वो होगा twenty eight hundred and eighty five का। यहाँ तक स्टॉक गिर के आ सकता है, इससे नीचे गिरना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, बट अगर ऐसा होता है तो फिर उसके बाद के सिनेरियोज भी मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँगा। तो आपको दो टारगेट्स बता दिए, अपसाइड के लिए थ्री थाउजेंड एट्टी टू का और three thousand one hundred and sixty nine का। डाउन साइड के लिए हमारे पास twenty eight hundred, twenty eight hundred eighty five पे सपोर्ट है काफ़ी अच्छा। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ और है कि यहाँ पे स्टॉक का बोनस अनाउंस होने वाला है जिसका रेशियो होने वाला है वन इस टू वन का, और ये बोनस की अनाउंसमेंट हमें फिफ्थ सितंबर को देखने को मिल सकती है। तो बोनस की वजह से भी यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टॉक में मूवमेंट रह सकती है, सो इसको आप अपने रेडार पे रख सकते हो। स्टॉक को लेवल्स आपको बता दिए हैं, बोनस की भी इंफॉर्मेशन दे दी है, एक्स डेट जैसी आएगी मैं आपके साथ अपडेट कर दूंगा। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।